Hello students, welcome to Law Prep Judiciary YouTube channel. इस चैनल पे आप Judiciary से या जुडिशियल सर्विसेज से जुड़े अलग अलग एग्जाम्स से संबंधित मटेरियल लेक्चर्स देखते ही हैं। इसके साथ हम शुरू कर रहे हैं एक रिसेंट केस लॉ से रिलेटेड एक ऐसी सीरीज जहां पर आप मेरे साथ समय-समय पर हम डिस्कस करेंगे अलग-अलग हाई कोर्ट्स या सुप्रीम कोर्ट के कुछ इंपॉर्टेंट डिसीजंस। तो आज उस सीरीज की शुरुआत करने में मैं पहले लेकर आया हूं Rajasthan High Court की जोधपुर बेंच का इसी सप्ताह आया हुआ एक डिसीजन जो कि रिलेटेड है SC ST Prevention of Atrocities Act से। बारह नवंबर को ये जजमेंट सुनाया गया। तो इसी पर आज हम चर्चा करते हैं कि ये क्या मैटर है, क्या ये डिसीजन है और Rajasthan High Court का क्या ओपिनियन था इस केस के ऊपर। तो एक बेसिक जानकारी देखिए, इसमें जो पिटिशनर्स हैं या एपेलेंट्स हैं, चार एपेलेंट्स हैं, mister Achal Singh appellant number one, appellant number two, appellant number three और एपेलेंट नंबर फोर अचल सिंह के ही सन हैं। तो इसका मतलब एक ही परिवार के चार लोगों जो है वो इसके एपेलेंट्स हैं या अक्यूज्ड हैं, जो मेन ओरिजिनल ट्रायल चल रहा है लोअर कोर्ट में या ट्रायल कोर्ट में वर्सेस स्टेट ऑफ राजस्थान। तो केस का टाइटल है Achal Singh versus state of Rajasthan and another, Achal Singh and others versus state of Rajasthan and another. Another में जो रिस्पोंडेंट नंबर टू है वो मिस्टर हरि हरिश्चंद्र, वो ये कंप्लेनेंट भी है। अब केस क्या था, केस की जो अगर हम हिस्ट्री देखें तो दो हज़ार ग्यारह का ये मामला है। दो हज़ार ग्यारह में respondent number two mister Harishchandra एक पब्लिक ऑफिसर है या पब्लिक सर्वेंट है जो कि लैंड के मेजरमेंट्स और रिकॉर्ड्स का काम करते हैं। दो हज़ार ग्यारह में एक जहां पर हमारे एपेलेंट्स रहते हैं, उनके किसी क्षेत्र में उनके किसी लैंड के एंक्रोचमेंट की कंप्लेंट पर ये लैंड मेजर करने गए और जो एपेलेंट्स हैं चा, चारों ही appellant, appellant number one, two, appellant number four, इन सब को जब जानकारी मिली कि उनकी लैंड का मेजरमेंट हो रहा है, सही या गलत हो रहा है, ये ऐसा एलिगेशन है लेकिन मेजरमेंट हो रहा है, तो ये अपनी साइट पे गए, लोकेशन पे गए और रिस्पोंडेंट और उनकी जो टीम है उनके साथ उनकी कहा सुनी हुई, हाथापाई भी हुई, ऐसा एलिगेशन जो एफआईआर आगे चल के एफआईआर फाइल हुई उसमें उन्होंने इस तरह की जानकारी दी कि कहा सुनी हुई, लड़ाई झगड़ा हुआ, गाली गलौच भी हुई। गाली गलौच में उन्होंने कुछ ऐसे शब्द कह दिए, ऐसे शब्द कह दिए जो कि कहीं ना कहीं असभ्य है और जो रिस्पोंडेंट है वो बाई चांस या कहें संयोगवश S C S T community से आते थे और उन्होंने फिर एफआईआर की एफआईआर की और एफआईआर में बताया कि उनको जाति सूचक शब्दों से या अपमानजनक शब्दों से अपमानित किया है और ये एससी एसटी का मामला आता है। तो उन्होंने एक एफआईआर दर्ज करवाई दो हज़ार ग्यारह में और एफआईआर तीन धाराओं के में दर्ज हुई।
तो एफआईआर दर्ज हुई section 353 of IPC, section 332 read with section 34, क्योंकि एक से अधिक यहाँ पर आरोपी हैं तो जाहिर सी बात है आईपीसी की धारा सेक्शन 34 लगेगी। और लगाया गया सेक्शन 3 सब सेक्शन 1 उसका clause X of SC ST prevention of atrocities act. हालाँकि यहाँ पर अगर क्लॉज एक्स देखेंगे तो वो आ, वो नहीं है जैसी कंप्लेंट की गई है, वो शायद यहाँ पर एक एरर हो गया है। क्लॉज आर जो है वो सही सेक्शन है या सही प्रोविजन है इस मैटर से रिलेटेड। तो जहां जहां हम इस जजमेंट में, आप जब भी जजमेंट पढ़ें तो जहां आपको सेक्शन 3 सब सेक्शन 1 क्लॉज एक्स दिखता है उसको आप क्लॉज आर समझें। और आ, क्या ये मैटर है इसमें हम आगे जब देखेंगे तो भी हम समझ जाएंगे कि ये क्लॉज आर की ही बात कर रहा है। क्लॉज एक्स जो है शायद एक टाइपोग्राफिकल एरर या लिखने में कहीं गलती हो गई है। अब चाहे गलती कोर्ट से है या एडवोकेट से हुई है ये नहीं मालूम, लेकिन ये एक एरर है तो इसको क्लॉज आर ही हम पढ़ेंगे। तो ये पूरा मामला था कि यहाँ पर जब ऐसी कुछ अपमानजनक या जाति सूचक शब्दों से उनको संबोधित किया तो उन्होंने SC/ST act के अंडर एफआईआर करवाई। और लेकिन इन्वेस्टिगेशन में फैक्ट्स की हम बात करें तो इन्वेस्टिगेशन में पुलिस ने पाया कि जो प्राइमा फेसाई केस है SC/ST का नहीं बनता है, और जो सेक्शन 353 और 332 है आईपीसी का, जो कि है किसी पब्लिक सर्वेंट को उसकी ये ड्यूटी परफॉर्म करने के दौरान अगर असॉल्ट किया जाना या उसको रोकना, तो वो सेक्शन जो है वो सेक्शन पुलिस रिपोर्ट में पाया गया कि वो बनते हैं, वो उस पर केस चलेगा, ट्रायल चलेगा। लेकिन नेगेटिव रिपोर्ट जो है सेक्शन 173 ऑफ सीआरपीसी में जो है नेगेटिव पुलिस रिपोर्ट, ये सेक्शन 173 सीआरपीसी का है। बीएनएसएस के अंदर पुलिस रिपोर्ट कौन से सेक्शन में फाइल होती है ये आप कमेंट करके बताएं नीचे कमेंट बॉक्स में। लेकिन पुलिस रिपोर्ट ने कहा, जो पुलिस रिपोर्ट है उसमें बताया गया कि जो SC/ST का जो प्रोविजन है वो एप्लीकेबल नहीं होता है। क्यों नहीं होता है? क्योंकि ऐसा कोई पुलिस इन्वेस्टिगेशन के दौरान उनको ऐसा कोई एविडेंस या कोई विटनेस नहीं मिला जो ये कहता है कि ऐसी घटना उनके सामने हुई। अब सेक्शन 3 का जो सबसेक्शन 1 है उसको भी हम देखेंगे और कोर्ट ने भी उसको डिस्कस किया कि उसकी क्या रिक्वायरमेंट है कि किसी एक्ट को, किसी भी व्यक्ति द्वारा कोई एक्ट किया गया है वो section 3 SC/ST act में फॉल होता है, उसके लिए क्या रिक्वायरमेंट है उसको फुलफिल नहीं करता है, ऐसा पुलिस रिपोर्ट में पाया गया। तो नेगेटिव रिपोर्ट भी पुलिस ने फाइल कर दी, लेकिन एक प्रोटेस्ट पिटिशन फाइल किया गया। प्रोटेस्ट पिटिशन क्या होता है कि जब नेगेटिव रिपोर्ट आती है, नेगेटिव रिपोर्ट जब पुलिस अपने इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट करने के बाद ये कहती है मैजिस्ट्रेट को कि हम ये प्राइमा फेसाई इस पर्टिकुलर चार्ज वाला जो केस है ये प्राइमा फेसाई नहीं मेड आउट होता है, तो जो विक्टिम या कंप्लेनेंट है वो एक पिटिशन फाइल कर सकता है और उस पिटिशन के आधार पे, जिसको प्रोटेस्ट पिटिशन कहा जाता है, प्रोटेस्ट कर रहा है वो उस नेगेटिव रिपोर्ट को, तो उसके आधार पे भी कॉग्निजेंस ली जा सकती है। तो एक प्रोटेस्ट पिटिशन कंप्लेनेंट द्वारा फाइल की गई और उसके आधार पर मजिस्ट्रेट ने उसका कॉग्निजेंस लिया और चार्जेस फ्रेम कर दिए। चार्जेस इन्हीं तीनों सेक्शन के अंडर फ्रेम कर दिए। तो ये जो एपेलेंट है या जो जो ट्रायल कोर्ट में जो मुख्य आरोपी हैं चारों, इन्होंने एक अपील फाइल की है, अपील फाइल करी Rajasthan High Court Jodhpur बेंच के सामने और चैलेंज किया कि ये जो एस सी एस टी वाला जो मामला है या एस सी एस टी की जो धारा है उसको ड्रॉप किया जाए क्योंकि वो मेड आउट नहीं होता उनके अकॉर्डिंग। तो ये पूरा फैक्चुअल बैकग्राउंड है। लीगल प्रोविजन इसमें कौन से इन्वॉल्व हैं, यही सेक्शन 353, 332 और एस सी एस टी का सेक्शन 3 का सबसेक्शन 1 क्लॉज आर, क्लॉज आर है, एक्स जहां लिखा है उसको आप करेक्ट कर लेंगे, ये आर होगा। तो यहाँ वही असॉल्ट और क्रिमिनल फोर्स, पब्लिक सर्वेंट को अपनी ड्यूटी परफॉर्म करने से रोकने के लिए अगर असॉल्ट या क्रिमिनल फोर्स यूज किया गया, ये एलिगेशन था। और दूसरा कि हर्ट कॉज की, बिकॉज ये भी आ, उन पे आरोप लगाया गया या एफआईआर में बताया गया कि धक्का मुक्की हाथापाई हुई तो उसकी वजह से हर्ट भी कॉज हुआ, इंजरी कॉज हुई। तो ये दोनों सेक्शन रहे और एस सी एस टी का एक्ट। तो धारा तीन है, ये क्या कहता है कि अब ये सेक्शन क्या कहता है, इस सेक्शन को हम देख लेते हैं कि एस सी एस टी का जो सेक्शन थ्री जो जिसका चार्ज लगा है इस केस में, क्लॉज आर, क्लॉज आर ये कहता है कि अगर किसी पब्लिक प्लेस में कोई non S C S T community का व्यक्ति किसी पब्लिक प्लेस में किसी एससी या एसटी कम्युनिटी के व्यक्ति को इंटेंशनली इंसल्ट करने के लिए वर्ड्स से या जेस्चर से कुछ ऐसा एक्ट करता है या बोलता है, कोई ऐसी बात बोलता है जिससे कि वो व्यक्ति एससी एसटी कम्युनिटी का व्यक्ति या किसी पर्टिकुलर सोशल एक स्टेटस से uh, वाला व्यक्ति ह्यूमिलिएटिंग फील करे, इंसल्टेड फील करे, बेइज्जत फील करे पब्लिक के सामने, तो वो सेक्शन थ्री का जो है ऑफेंस बनता है। ये सेक्शन थ्री का सबसेक्शन वन क्लॉज आर कहता है कि लोक दृष्टि में आने वाले किसी स्थान पर, इसको ध्यान रखेंगे कि लोक दृष्टि में आने वाले किसी, मतलब पब्लिक प्लेस में जाति ना, के नाम से अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति के किसी सदस्य को गाली गलौच अगर कोई करता है तो ये section three subsection one clause R का ऑफेंस बनता है। अब आर्ग्यूमेंट्स क्या थे, तो ये तो मामला था। अब जब इन्होंने चैलेंज कर दिया है हाई कोर्ट में, तो हाई कोर्ट में काउंसिल्स ने क्या कहा, तो जो डिफेंस का काउंसिल है या हम कहेंगे एपेलेंट का काउंसिल है, जो एपेलेंट्स का या पिटिशनर्स का काउंसिल है, उनका ये कहना था, उनका आर्ग्यूमेंट तीन पॉइंट के ऊपर बेस्ड था। उनका जो डिफेंस है ये तीन ग्राउंड्स पे बेस्ड था। पहला ग्राउंड ये कहता है, और ये ग्राउंड कहाँ से आया, ये सेक्शन थ्री की जो रिक्वायरमेंट्स है, एसेंशियल्स है, उन्हीं से निकल के आए हैं। तो ये तीन ग्राउंड्स क्या है या तीन पॉइंट्स क्या है। पहले तो आ, उनके काउंसिल ने कहा या उन्होंने अपने डिफेंस में आर्ग्यूमेंट दिया कि जो रिस्पोंडेंट है, रिस्पोंडेंट नंबर टू जो कि एक पब्लिक ऑफिसर है, वो पब्लिक ऑफिसर दूसरे किसी अन्य गांव के हैं और जो अक्यूज्ड हैं या जो एपेलेंट्स हैं वो अलग गांव के हैं, तो वो एक दूसरे को जानते नहीं, उनको नहीं पता कि ये रिस्पोंडेंट किस कास्ट से या किस कम्युनिटी से बिलोंग करता है। तो जाहिर सी बात है जब उनको उसकी कास्ट का या उनके सोशल स्टेटस का जानकारी नहीं है तो उसके सोशल स्टेटस की वजह से वो उसको इंसल्टेड फील नहीं करा सकते, ऐसा कुछ कह नहीं सकते। सीधी सी बात है कि एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति के बारे में जानता नहीं है कि वो किस पर्टिकुलर ग्रुप से बिलोंग करता है, तो उस ग्रुप का ताना देकर या उस ग्रुप के बारे में बोलकर वो उसको इंसल्टेड या ह्यूमिलिएटेड फील नहीं करवा पाएगा। नॉलेज ही नहीं है, इंटेंशन ही नहीं है। तो ये पहला ग्राउंड था। दूसरा, उन्होंने अपना जो डिफेंस लिया वो ये लिया कि एक पब्लिक प्लेस में नहीं था, कि ऐसा कोई और विटनेस है नहीं। और यही पुलिस ने जो नेगेटिव रिपोर्ट फाइल की थी इन्वेस्टिगेशन के बाद, उसमें भी सेम बात आई थी कि ये जो पूरी घटना हुई, पूरी वारदात हुई, ये किसी पब्लिक के सामने नहीं हुई, कोई ऐसा विटनेस नहीं, इंडिपेंडेंट विटनेस मिला नहीं जो ये कहे कि हाँ हमने देखा है कि इन्होंने ऐसी गाली दी या कुछ भी अपशब्द कहे, तो इसका मतलब पब्लिक प्लेस में नहीं हुई। ये दूसरा पॉइंट लिया। और तीसरा पॉइंट था कि कोई ऐसा इंटेंशन, जो वर्ड्स यूज किए गए थे उनके द्वारा वो जनरल जेनेरिक वर्ड थे, वो किसी पर्टिकुलर कास्ट या किसी कम्युनिटी को संबोधित करते हुए नहीं थे। सीधा सा नॉर्मल जैसे दो लोगों में झगड़ा होता है, दो गुट में झगड़ा होता है, तो किस तरह की भाषा का प्रयोग करते हैं, वैसी ही भाषा का प्रयोग किया गया। स्पेसिफिकली वैसे पब्लिक प्लेटफॉर्म पे इस तरह के शब्द लेने से या इस तरह के नाम लेने से या ऐसे वर्ड बोलने से बचना चाहिए, पर ये जजमेंट में लिखा हुआ है, एफआईआर में लिखा हुआ है, तो हम बात कर सकते हैं ताकि हम समझ पाए कि क्या उन्होंने कहा और हाईकोर्ट का इस बारे में क्या कहना है। तो डिफेंस का जो काउंसिल है, एपेलेंट के काउंसिल है, उनका ये कहना था कि बहुत जेनेरिक वर्ड जो कि आमतौर पे झगड़ा, लड़ाई झगड़ा होने पर लोग बोलते हैं, वही वैसे शब्द कहे थे जो उन्होंने कहा नीच, भिखारी, इस तरह के शब्दों का प्रयोग किया गया। तो ये जब दो लोगों में झगड़ा हो जाता है वैसे जेनेरिक वर्ड थे, वो किसी पर्टिकुलर उस व्यक्ति की पहली बात तो है कि वो उसको जानता ही नहीं है कि कौन सी कम्युनिटी से बिलोंग करता है, और दूसरा कि वो उसने कम्युनिटी, इसलिए कम्युनिटी को टारगेट करते हुए उसकी कास्ट को, उसकी जाति को संबोधित करते हुए नहीं कहा। तो ये तीन आधार पर उन्होंने अपना डिफेंस रखा। अब कोर्ट की क्या रीजनिंग थी, और इसी के साथ उन्होंने कुछ दो चार जजमेंट्स भी कोट किए, तो जिसमें से एक डिसीजन जो है जहां पर जिसका जो फैक्ट्स हैं, सर्कमस्टेंसेस है, और जिसमें सुप्रीम कोर्ट की जो ओपिनियन है वो इस केस से मिलता जुलता है। तो इन्होंने ये कुछ judgements Ramesh Chandra Vaishya versus state of Uttar Pradesh और ये Dashrath Sahu versus state of Chhattisgarh, इस तरह के कुछ डिसीजंस को कोट किया कि इसमें क्या ओपिनियन रखे गए थे। तो यहाँ पर Rajasthan High Court ने Ramesh Chandra Vaishya versus state of Uttar Pradesh high court Uttar Pradesh के जो जजमेंट है जिसमें सुप्रीम कोर्ट का ओपिनियन था उसको भी थोड़ा सा रेफरेंस दिया है, रेफरेंस लिया है वहाँ से कि वहाँ सुप्रीम कोर्ट का क्या ओपिनियन था। तो सुप्रीम यहाँ पर Rajasthan High Court ने भी अपना जो रीजनिंग है वो उन्हीं पॉइंट्स पे रखी है और ये पॉइंट्स है सेक्शन थ्री का इंटरप्रिटेशन से निकल के आते हैं कि सेक्शन थ्री की क्या रिक्वायरमेंट है। सेक्शन थ्री की जो रिक्वायरमेंट है, पहली चीज है इंटेंशन। जब हमने देखा कि इंटेंशनली अगर वो वर्बल या एक्शन के थ्रू इंसल्ट करता है किसी SC या ST कम्युनिटी के मेंबर को, तो इंटेंशन होना चाहिए। अब इंटेंशन के लिए नॉलेज तो होनी चाहिए। तो कोर्ट ने कहा कि अगर उसको नॉलेज ही नहीं है कि सामने वाला व्यक्ति किस, किसी पर्टिकुलर ग्रुप से या किसी particular section of the society से बिलोंग करता है, तो उस सेक्शन के बारे में वो कैसे उसको अपशब्द कह सकता है। तो जो शब्द कहे गए हैं उसका कहीं से रिलेशन उसकी कास्ट या कहाँ से किस सेक्शन से वो बिलोंग करता है उसे नहीं था। ऐसा रीजनिंग सुप्रीम Rajasthan High Court ने अडॉप्ट किया। और ये Ramesh Chandra Vaishya versus state of Uttar Pradesh के जो ओपिनियन है सुप्रीम कोर्ट का, उसको भी रेफर किया है और कहा जहाँ पे उस मामले में भी जो विवाद था वो कई दो पड़ोसी या दो लोगों के बीच वाटर ड्रेनेज को लेके था और इसी तरह का ऑल्टरकेशन हुआ, वर्बल कुछ कम्युनिकेशंस हुए, एक दूसरे को उन्होंने अपशब्द कहे और कोर्ट ने, सुप्रीम कोर्ट ने वहाँ पर पाया कि जो विटनेस है वो सिर्फ वही लोग हैं जो कंप्लेनेंट है, कंप्लेनेंट की वाइफ और कंप्लेनेंट का सन। तो सुप्रीम कोर्ट ने इस केस में ये पाया कि जो विटनेस है वो तो कंप्लेनेंट, उसकी वाइफ और उसके सन, इसका मतलब जो विक्टिम्स है सिर्फ वही कंप्लेनेंट, जो विक्टिम्स है सिर्फ वही विटनेस है, उन्होंने ही देखा वो सब घटना या उन्हीं के साथ हुई, कोई पब्लिक प्लेस में नहीं हुई। इसका मतलब पब्लिकली ये नहीं किया गया, वो जो इंसल्ट फील कराने का जो, जो भी एक्टिविटी हुई या एक्शन हुआ वो पब्लिक प्लेस में नहीं हुआ। और सेक्शन थ्री का जो क्लॉज आर है उसकी रिक्वायरमेंट है कि जो वर्बल कुछ कहा गया वो पब्लिक प्लेस में हो, कि पब्लिक के सामने ऐसा हुआ होगा तब हम मानेंगे कि एट्रोसिटी हुई है। तो ये इस ओपिनियन, सुप्रीम कोर्ट के इस ओपिनियन को उन्होंने आधार बनाया और ये कहा कि इस पर्टिकुलर केस में भी जो अचल सिंह का केस है वहाँ पर भी ये जो एक्ट हुआ है, गाली गलौच हुई, जो भी कहा गया है वो एक उनके अपने खेत में या उनके अपनी जो प्राइवेट लैंड है वहाँ पे हुआ और कोई इंडिपेंडेंट विटनेस एग्जिस्ट नहीं करता था या किसी ऐसे इंडिपेंडेंट विटनेस का स्टेटमेंट नहीं लिया गया। अर्थात कि ये पब्लिक प्लेस में जब नहीं हुआ है तो सेक्शन थ्री की जो एसेंशियल्स है वो फुलफिल नहीं हुए हैं। पहली चीज इंटेंशन नहीं एस्टेब्लिश कर पाया जो प्रोसिक्यूशन है, सॉरी प्रोसिक्यूशन तो नहीं, जो रिस्पोंडेंट है उनके काउंसिल इंटेंशन एस्टेब्लिश नहीं कर पाए और ये पब्लिक प्लेस में हुआ ऐसा भी एस्टेब्लिश नहीं हो पाया।
और तीसरा फिर सुप्रीम को Rajasthan High Court ने यही कहा कि ये एक जेनेरिक उन्होंने टर्म यूज किए गए थे, ये वर्ड्स जो यूज किए हैं ये किसी कास्ट को संबोधित करते हुए नहीं है या कि उस व्यक्ति की कम्युनिटी या उसके सोशल स्टेटस को संबोधित करते हुए नहीं थे, इसलिए हम इसे S C S C S T act के, के अंडर एट्रोसिटीज मानकर उसको पनिशेबल नहीं कर सकते। तो कंक्लूजन फिर Rajasthan High Court का ये रहा कि ये जो S C S T act का जो चार्जेस थे उसको उन्होंने ड्रॉप किए, पार्शियली जो अलाउ कर दी है इस अपील को। पार्शियली अलाउ करने का मतलब हुआ कि जो बाकी आईपीसी के अंडर जो ऑफेंसेस थे, चार्जेस थे, पब्लिक सर्वेंट को डिटर करने के लिए उसको असॉल्ट करना या उसको हर्ट करना, वो ट्रायल कोर्ट में चलते रहेंगे, लेकिन जो एस सी एस टी का जो मामला है उसके चार्जेस को ड्रॉप कर दिया। तो इस आ, ये कंक्लूड उन्होंने किया। अब हम इस video को कंक्लूड करें उससे पहले मैं एक जानकारी थोड़ा साझा करना चाहूंगा कि हम कई बार हेडलाइन पढ़कर किस तरह से गलत इंटरप्रेट करते हैं कोर्ट को। दो ढाई साल पुरानी एक दो ढाई साल पुरानी बात है जब ऐसे ही नेट पर हम देखते हैं, सोशल मीडिया पर कई बार कुछ ऐसे चैनल्स हैं जो कि केस लॉस को पोस्ट करते हैं। तो वहां पर एक केस लॉ उन्होंने हेडलाइन डाली कि पति गुस्से में अगर अपनी पत्नी को जला दिया तो वो हत्या नहीं है, ऐसा सुप्रीम कोर्ट ने एक डिसीजन में कहा। तो अब यहाँ पर लोगों ने कमेंट करने लगे कि किस तरह का जजमेंट आया है और ये ऐसे जजमेंट के अगेंस्ट में कुछ चीजें आई, लेकिन जजमेंट किसी ने पढ़ा नहीं। अब जजमेंट पढ़ने पे ये था कि जो हम मर्डर और कल्पेबल होमिसाइड में एक्सेप्शंस आते हैं, ग्रेव एंड सडन प्रोवोकेशन का एक्सेप्शंस को आधार बनाकर कोर्ट ने वहां सुप्रीम कोर्ट ने एक ये डिसीजन लिया था कि वो जो एक्टिविटी उस पर्टिकुलर फैक्ट्स एंड सर्कमस्टेंसेज में ही कि वो ग्रेव सडन प्रोवोकेशन का जो एक्सेप्शन है उसका फायदा पहुंचा उठा देते हुए, उसका बेनिफिट देते हुए उसको मर्डर नहीं, culpable homicide not amounting to murder में उसको लायबल कहा गया था कि झगड़ा हुआ और ग्रेव एंड सडन प्रोवोकेशन में उसने उसको जला दिया। लेकिन हेडलाइन पढ़ के लोग यही समझते हैं कि अच्छा कोर्ट ने इस तरह का डिसीजन दिया, तो ऐसा ही कहीं यहाँ हेडलाइन देख के कि अच्छा ये इस तरह के चीजें या ऐसे अपशब्द कहने को जो है जात S C S T act में नहीं माना जाए, ऐसा नहीं है। कोर्ट ने यहाँ ऐसा नहीं कहा कि ये शब्द कहने से S C S T act नहीं लगेगा। यहाँ जजमेंट्स हम पढ़ें तो सेक्शन थ्री की क्या एसेंशियल्स है उसका स्ट्रिक्ट इंटरप्रिटेशन होना चाहिए कि इंटेंशन क्या थी उसका कहने के पीछे, क्या वो जेनेरिक टर्म थे या एक्चुअली में वो उसकी कास्ट को ही संबोधित करते हुए कहे गए थे, उसको कास्ट को टारगेट करते हुए कहे गए थे। अगर यही शब्द अगर कोई व्यक्ति जानते हुए कि ये पर्टिकुलर व्यक्ति इस पर्टिकुलर कास्ट से बिलोंग करता है और उसकी कास्ट की वजह से उसको इंसल्ट करना चाहता है पब्लिक प्लेस में, तो यही अगर शब्द कहे तो भी एप्लीकेबल होगा और वो पनिशेबल होगा। तो हमें बस ये ध्यान रख ध्यान रखना चाहिए कि कभी हम सोशल मीडिया पे या कोई अगर इन न्यूज़ पढ़ते हैं तो सिर्फ हेडलाइन पढ़ के नहीं, खास करके हम जो law students हैं उनको जजमेंट पढ़ना चाहिए कि जजमेंट में क्या लिखा था। कई बार जो जजमेंट है वो उस पर्टिकुलर फैक्ट्स एंड सर्कमस्टेंसेस पे एप्लीकेबल होता है। तो इन्हीं फैक्ट्स एंड सर्कमस्टेंसेस को देखते हुए यहाँ पे Rajasthan High Court के इस जजमेंट को हम पढ़ेंगे कि सेक्शन 3 को हम स्ट्रिक्टली इंटरप्रेट करेंगे क्या एसेंशियल्स है और उन्हीं एसेंशियल्स वो फॉलो करता है या नहीं। तो ये रहा हमारा पूरा इस जजमेंट के बारे में एनालिसिस, और आप कमेंट करके बताएं आप क्या क्या आपकी राय है इस जजमेंट पे, और आगे भी हम नए नए रिसेंट जजमेंट्स पे या 2024 के जो important judgements हैं उन पर हम चर्चा करते रहेंगे। आपको ऐसे वीडियोस और आते रहेंगे। Thank you so much.